गुद मॉर्निंग स्टूडेंट अफ क्लास फोर हाव यू आल आई होप यू अर्वेल आथ होम पिछले चैप्टर में हम लोग क्या पढ़ चुके थे आवर कंट्री इंडिया हमारा देश इंडिया के बारे में यह है चैप्टर टू इस चैप्टर को इस चैप्टर में माउंटेंस अन प्लेटिव इन इंडिया के बारे में दिया हुआ है मतलब इंडिया के पहाडों और पठारों के बारे में दिया हुआ है तो चलिए आगे बढ़ते हैं Landform of our country can be grouped under 60 divisions These are Northern Mountain, the Northern Plain, the Third Desert, the Peninsular Plateau, the Coastal Plain and the Island Landform, Landform मतलब होता है स्थला किर्थी स्थला किर्थी हमारे देश की छे बागों में बाती हुई है कौन कौन सी पहला है हमारा Northern Mountain मतलब उत्री पहाड फिर है Northern Plain उत्री मैदान फिर है थार डेजर्ड थार रेगिस्तान फिर है the Peninsular Plateau प्राइदी पियपठार, the Coastal Plain, ततवर्थी मैदान और Island मतलब दीप अब है क्या the Northern Mountain, the Himalaya are actually called the body and soul of India हिमालय जो पहाड है हम लोग सभी जानते है हिमालय के बारे में यह क्या माना जाता है इंडिया का शरीर और शोल मतलब क्या हता है आत्मा, इंडिया का शरीर और आत्मा माना जाता है दा हिमालय are the highest mountain range in the world हमें यह भी पता है कि हिमालय पहाड जो है वो सबसे उचा है वर्ड में the word हिमालय means the abode of snow हिमालय का मतलब क्या होता है the abode of snow मतलब बर्फ का वास these mountains range are covered with snow throughout the year यह mountain जो है यह पूरे साल बर्फ से धका हुआ रता है हिमालय stretches from Jammu Kashmir in the north to Arnachal Pradesh यह कहां से शुरू होता है Jammu Kashmir जो north side में north side में है to Arnachal Pradesh in the east east के Arnachal Pradesh तक along its way इसंगे रास्ते में क्या क्रॉस करता है हिमाचल प्रदेश उत्राखंड सिक्किम और नौर्धन पार्ट अफ वेस्ट मेंगल कुछ इन हिस्सों में भी हिमालय परवत फैला हुआ है after Arnachal Pradesh Arnachal Pradesh के बास they have been southward and stretches till the state of मिजोरम फिर यह ठीक southward के तरफ bend मतलब घूम जाता है और मिजोरम स्टेट के तरफ बढ़ जाता है when we look at the Himalaya horizontally जब हम लोग Himalaya को 36 रुप में देखते हैं तो क्या देखते हैं North से East Side में you will notice that तुम्हें यह देखने मिलेगा that they are divided into three row यह तीन भागों में बाटा हुआ है that run alongside each other जो एक दूसरे से कट जा दिये at the top close to China border सबसे उचा क्या है China border के नस्दीख है are the greater Himalaya जिसको हम लोग Himadri के नाम से जानते हैं next to the greater Himalaya उसके बाद कौन सा है Himachal है and then lie the outer Himalaya उसके बाद कौन सा है शिवा लिख है आज हम लोग Himalaya के बाड़े में इतना ही पढ़ेंगे फिर आगे हम लोग the Himadri और the greater Himalaya के बाड़े में आगे की details देखेंगे next class में तब तक आप लोग इस chapter को वापस फिर से करना और जहां समझ में ना है इसको अंडरलाइन करके रखना ठीक है तिल देन वेट फॉर दा नेक्स्ट वीडियो बाई करने वेन पप लोगम, कझे हा हैं, चबस्या स समयकंपे का भाओार सताधे की的 अग्षण Kingdom